हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit guru चैनल में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों TCS, INFOSYS और भारती एयरटेल, ये तीनों ही कंपनी, तीनों ही स्टॉक में एक अच्छी खासी न्यूज़ आते हमें देखने को मिल रही है, जिनका इम्पैक्ट हमें दोस्तों काफ़ी अच्छा देखने को मिल सकता है उनके स्टॉक में। तो वो क्या न्यूज़ है दोस्तों, ये हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों फटाफट से हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले यही बोलूँगा, अगर आप लोगों ने हमारे Profit Guru चैनल को फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करके जाइए दोस्तों, और वीडियो पसंद आ रहा है वीडियो को एक लाइक जरूर करिएगा। और नीचे डिस्क्रिप्शन में दोस्तों Profit guru की क्लास का यूट्यूब चैनल का लिंक दिया है, वहां पर आप लोग जाके उस चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि दोस्तों वहां पर आप लोगों के लिए अब हर दो से तीन दिन के बीच में दोस्तों Swing trade के stock, technical, fundamental, algorithm trading के वहां पर व्यू आते रहेंगे। तो जिसके लिए दोस्तों आप लोगों के लिए वहां पर काफ़ी अच्छा प्रॉफिटेबल चीज़ें हो सकती है। तो चलिए दोस्तों चलते हैं अब उस वीडियो की न्यूज़ के ऊपर। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो, सबसे पहले हम TCS को आप लोगों के सामने अपडेट करें। TCS दोस्तों दिग्गज IT company है, दिग्गज दोस्तों मार्केट कैप लेके बैठे रहने वाली कंपनी है, ये आप लोगों को पता है। अब देखिए कल भी मैंने इस कंपनी के बारे में अपडेट किया था। फर्दर दो नई बड़ी इसने पार्टनरशिप की है, जिसका दोस्तों इंपैक्ट हमें आगे फ्यूचर में देखने को मिल सकता है। ये सभी चीज़ हमें दोस्तों क्वार्टर फर्स्ट रिजल्ट के पहले देखने को मिल रही है। अब यही हफ्ते में दोस्तों इसका क्वार्टर फर्स्ट का रिजल्ट आना आने जा रहा है, ठीक है। तो आप लोगों को उससे पहले ही स्टॉक को दबोचना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि दोस्तों TCS जो पार्टनरशिप की है उनका जो इम्पैक्ट है हमें आने वाले दो से तीसरे क्वार्टर में काफ़ी अच्छा देखने को मिल सकता है। क्यों? क्योंकि दोनों ही कंपनी दोस्तों वहाँ पर अपना बिजनेस बढ़ाना चाहती है। तो TCS के साथ उसने क्या किया है, करार किया है कि आप हमारा जो सर्विस सेक्टर है उसको संभालिए, जिससे ये हो सकता है कि दोस्तों हमारा जो बिजनेस है वो ज़्यादा से ज़्यादा जगह में फैल सके। जिससे अगर आप देखें तो देखिए लास्ट ट्रेडिंग सेशन में फिर TCS का परफॉर्मेंस क्या रहा, हल्की सी गिरावट देखने को मिली, बत्तीस सौ उनतीस रुपये के आसपास ये क्लोज हुआ है। प्रीवियस क्लोज अगर आप देखेंगे तैंतीस सौ इकतालीस रुपये पचास पैसे का था। स्टॉक ओपन होता है दोस्तों तैंतीस सौ इकतीस रुपये, मतलब बहुत बड़ा गैप डाउन रहता है। फिर हाई लगाता है तैंतीस सौ उनचालीस रुपये सत्तर पैसे और लो लगाता है बत्तीस सौ पंचानवे रुपये। देखा जाए तो स्टॉक का मोमेंटम तो हमें बहुत शानदार देखने को मिला। अदरवाइज अगर आप देखें तो trade volume number of share जो आप लोगों के सामने देखने को मिल रहा है सोलह लाख बयासी हज़ार क्वांटिटी का ही वॉल्यूम। देन ये जब भागना चालू अगर करेगा ना स्टॉक, तो यहाँ पर आपको वॉल्यूम की जो मात्रा है ना वो बढ़ते देखने को मिलेगी, ठीक है। हो सकता है बहुत रियल केस में दोस्तों 90% तक की एक्यूरेसी मिल रही है यहाँ पर कि ये स्टॉक अब अपना नया बावन बिग का हाई लगाने वाला है, जो 25 जून 2021 का है, ठीक है, क्योंकि मोमेंटम बहुत शानदार रहने वाला है। देन यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो जो मोमेंटम हमें देखने को मिल रहा है दोस्तों बावन बिक का है, बावन बिक के लो में, बहुत ही इंटरेस्टिंग है। देन उसी के साथ साथ अगर आप देखेंगे दोस्तों डिलीवरी पैटर्न, तो आप देख सकते हो बावन परसेंट से ज़्यादा, ये भी दोस्तों स्टॉक को बहुत इंपैक्ट करती है, ठीक है, ये चीज़ें। देन उसी के साथ साथ अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर डिविडेंड का भी अनाउंसमेंट साथ में होने वाला है, तो ये बहुत ही शानदार बात होने वाली है दोस्तों TCS के लिए, ठीक है। तो TCS को फोकस में रख के चलिएगा। देन दोस्तों अगर हम TCS का रिटर्न ऑफ पैटर्न देखें, ठीक है, तो देखिए सबसे पहली बात तो इनमें इतनी ग्रोथ क्यों देखने को मिल रही। एक ज़माना ऐसा था जब दोस्तों TCS को कोई पूछता नहीं था, ठीक है, अब TCS को काफ़ी अच्छी तरीके से इंप्रूवमेंट देखने को मिला और ख़ास करके आप बोलोगे कि लॉकडाउन से लेके अभी तक, जो फर्स्ट लॉकडाउन लगा था जब से अभी तक TCS बहुत भागा, IT sector ही भागा। क्यों भागा दोस्तों? वर्क फ्रॉम होम के कारण। अब आप बोलोगे वर्क फ्रॉम होम के कारण TCS से या IT sector से क्या रिलेशन है? तो दोस्तों ये रिलेशन है कि देखिए वर्क फ्रॉम होम, अब आप लोगों को पता है कि इन IT company की कितनी बड़ी बड़ी ब्रांच है, ठीक है, देश के हर कोने में, वहाँ पर लाखों एम्प्लॉय काम करते हैं। तो लाखों एम्प्लॉय का जब दोस्तों एक दिन का मेंटेनेंस चार्ज लाखों में रहता है, ये आप लोगों को पता है। आप भी ऑफिस जाते होंगे, किसी ना किसी सेक्टर में वर्क करते होंगे, तो वहाँ पर कंपनी आप लोगों के ऊपर एक दिन में कितना खर्च करती है, ठीक है, आपका सिस्टम, ठीक है, सिस्टम के अलावा बहुत सारी चीज़ें रहती है। इस प्रकार से दोस्तों IT sector में भी काफ़ी ज़्यादा हमें क्या देखने को मिलती है, खर्चा ज़्यादा देखने को मिलता है। तो अभी क्या हो रहा है, अभी वो मेंटेनेंस चार्ज पूरा बच रहा है, पूरा मतलब जितनी भी फाइनेंशियल कॉस्ट है, ट्रेवलिंग खर्चा है दोस्तों, वीज़ा खर्चा है, ठीक है, उसके बाद कंपनी की मेंटेनेंस चार्ज, ये पूरा बचने के बाद क्या हो रहा है, वो पूरा कहाँ पर जा रहा है दोस्तों, वो रेवेन्यू में जा रहा है। तो रेवेन्यू में जा रहा है तो दोस्तों क्या हो रहा है, वो रेवेन्यू उनका हाई हो रहा है। तो दोस्तों यही कॉमेंट्री है ना IT sector की तरफ से, TCS की तरफ से आई है क्या कि हमारे प्रॉफिट मार्जिन में ना बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है, हमारा जो रेवेन्यू है ना ऑपरेशन फॉर, वो उसमें तेजी देखने को मिल सकती है। क्यों? क्योंकि ये चीज़ें हमें बहुत अच्छी देखने को मिल रही है। तो जिसके कारण अगर आप देखेंगे लास्ट पाँच दिन में देखिए हल्की सी गिरावट है, लास्ट एक महीने में तो देखिए लगभग छः परसेंट की तेजी है, लास्ट छः महीने में अगर देखेंगे दस परसेंट तक की तेजी है, लास्ट एक साल में सैंतालीस परसेंट की तेजी, लास्ट पाँच साल में अगर आप देखेंगे एक सौ चौहत्तर परसेंट की तेजी और ओवरऑल का परफॉर्मेंस देखेंगे तो लगभग छब्बीस सौ परसेंट की तेजी हमें देखने को मिल रही है। तो जरूर दोस्तों आप TCS को फोकस में रख के चलिए, जो आप लोगों को लॉन्ग टर्म में बहुत शानदार रिटर्न देके जाने वाला है। देन दोस्तों अगर मैं सेकंड स्टॉक की बात करता हूँ INFOSYS, INFOSYS भी एक दिग्गज IT company है, ये आप लोगों को पता है, ठीक है। इसमें भी दोस्तों फर्दर यही न्यूज़ निकल के आ रही है क्या कि दोस्तों जो इसने बायबैक किया, बायबैक क्यों किया? बायबैक में दोस्तों कुछ ना कुछ कंफ्यूजन रहता है क्या। अब देखिए बायबैक, बायबैक को बहुत शानदार रिस्पॉन्स मिला है, करीबन 9200 करोड़ का बायबैक किया इसने। अब इतना फंड इसने बायबैक किया तो इससे देखिए मार्केट में एक तो लिक्विडिटी बढ़ी, इस पर अगर आप देखेंगे तो वैसे तो मार्केट से पैसा मतलब इसने दिया है शेयर होल्डर को, लेकिन अगर आप वहाँ पर कुछ सोचोगे तो आप लोगों को कुछ चीज़ें अलग सोचने को मिलेगी। क्या आप देखिए यहाँ पर इसने बाय बैक किया तो हो सकता है क्वार्टर थर्ड या क्वार्टर फोर्थ, क्वार्टर सेकेंड पे तो उम्मीद नहीं कर सकते, ये बायबैक जो शेयर इसने किए वहाँ पर आप लोगों को बोनस मिल जाए, ठीक है। शेयर तभी बायबैक होते हैं ना, आप कंपनी शेयर क्या करेगी उसके पास तो रखेगी नहीं, ठीक है। तो 6 से 8 महीने या 9 महीने तक प्रमोटर्स उसको अपने पास रखेंगे, मतलब प्रमोटर्स का स्टेक इंक्रीज होगा, ये आप लोगों को दिखेगा। देन उसके बाद फिर प्रमोटर्स का स्टेक कम होगा और वो स्टे जो स्टेक कम होगा वहाँ पर जितनी भी क्वान्टिटी होगी उसको पर शेयर के हिसाब से क्या बोनस दे दिया जाएगा। तो ये चीज़ें दोस्तों अगर आप इस प्रकार से सोचोगे ना तो आप लोगों के लिए बहुत शानदार रहने वाला है। अगर यहीं पर देखते हैं तो देखिए लास्ट ट्रेडिंग सेशन में पंद्रह सौ छाछठ रुपये पे स्टॉक क्लोज हुआ है। प्रीवियस क्लोज पंद्रह सौ साठ रुपये चालीस पैसे, स्टॉक ओपन होता है पंद्रह सौ अट्ठावन रुपये पंचानवे पैसे, स्टॉक हाई लगाता है पंद्रह सौ उनसाठ रुपये और लो लगाता है दोस्तों पंद्रह सौ बयालीस रुपये। ऑलमोस्ट देखा जाए तो 20 से 25 पॉइंट का मूवमेंट देखने को मिला। वॉल्यूम की ग्रोथ यहाँ पर अगर आप देखेंगे दोस्तों तो इक्यावन लाख का ही देखने को मिल रहा है, मतलब कभी कम है लेकिन यहाँ पर बढ़ते देखने को मिलेगा। और आप अभी हाल फिलहाल के स्टॉक का बावन बिक का ही आप देख सकते हो, बावन बिक का लो देख सकते हो। जब ये देखते हो ना दोस्तों, जो एक छोटा रिटेल इन्वेस्टर देखता होगा ना वो बहुत परेशान होता होगा कि काश मैं इस स्टॉक को पहले खरीद लेता। देन उसी के साथ साथ अगर आप देखेंगे तो स्टॉक का डिलीवरी पैटर्न बहुत ही शानदार देखने को मिल रहा है। ये इतनी डिलीवरी क्वांटिटी अभी क्यों उठ रही है, क्योंकि इनका जो डिले जो रिजल्ट है दोस्तों वो अभी आने वाला है इसी मंथ में। अभी इस कंपनी का अगर हम रिजल्ट देखते हैं तो वो देखने को मिल रहा है दोस्तों करीबन चौदह जुलाई, मतलब दोस्तों एक हफ्ते के बाद यहाँ पर आने वाला है इस कंपनी का फाइनेंशियल रिजल्ट क्वार्टर फर्स्ट का। तो दोस्तों यहाँ पर भी एक अच्छा खासा धमाका देखने को मिल सकता है। दोनों के साथ साथ अगर देखेंगे तो बायबैक, बायबैक को बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला दोस्तों ट्रेडर्स की तरफ से, इन्वेस्टर की तरफ से, तो जिसके लिए दोस्तों आप बिल्कुल भी INFOSYS को इग्नोर नहीं कर सकते हो। देन यहाँ पर अगर हम INFOSYS का रिटर्न ऑफ पैटर्न देखें, ठीक है, तो लास्ट पाँच दिन में आप देख सकते हो हल्की सी गिरावट हमें देखने को मिल रही है। जिस प्रकार से थोड़ा सेलिंग प्रेशर आता है ना स्टॉक में, वो ज़्यादा होते जाता है। क्यों? क्योंकि थोड़ा स्टॉक भाग चुका है, अब स्टॉक का रिजल्ट पास आ रहा है ना, तो स्टॉक में थोड़ी गिरावट देखने को मिलेगी। अब देखिए एक महीने में लास्ट तेरह परसेंट का रिटर्न दे दिया स्टॉक ने, लास्ट छः महीने में स्टॉक ने इक्कीस परसेंट से ज़्यादा का, लास्ट एक साल में अगर देखें तो एक सौ पाँच परसेंट का रिटर्न, ओवरऑल का पाँच साल का परफॉर्मेंस देखें तो एक सौ सत्तर परसेंट का, और ओवरऑल का परफॉर्मेंस देखें तो तेरह हज़ार परसेंट से ज़्यादा का स्टॉक ने रिटर्न दिया। तो दोस्तों जिसके लिए हम बोल रहे हैं ना, INFOSYS को अगर आप इग्नोर करोगे ना तो आप लोगों को बिल्कुल भी मज़ा नहीं आएगा। तो जिसके लिए क्या INFOSYS को नज़र में रख के चलिए। सेम कंडीशन जो TCS की वही INFOSYS के साथ भी है कि INFOSYS का जो मार्जिन ग्रोथ है ना वो बढ़ के देखने को मिल सकता है, जो रेवेन्यू ग्रोथ है वो हमें बढ़ के देखने को मिल सकता है। क्यों? क्योंकि वर्क फ्रॉम होम जो इसके एम्प्लॉय घर से बैठ के काम कर रहे हैं वहाँ पर कंपनियों को काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा हो रहा है, क्योंकि कंपनी जो टैक्स जो टास्क देती है वो तो कंप्लीट होता ही है उनके लिए, ठीक है, लेकिन वो घर पे बैठ के करते हैं। सबसे पहली बात ये है। तो यहाँ पर कंपनी का मेंटेनेंस चार्ज, कंपनी के एम्प्लॉय की जो सैलरी रहती है वो तो टाइम पे चले जाती है, लेकिन जो कंपनी की फाइनेंशियल कॉस्ट रहती है वो कम लग रही है। कंपनी का ट्रेवलर्स, वीज़ा, ठीक है, देश विदेश में भी आना जाना रहता था, लेकिन अभी सब बंद है। क्यों? क्योंकि कंपनियाँ पूरी अभी बंद है, जिसके कारण दोस्तों आप लोगों को पता ही है कि इनका रेवेन्यू इतनी खतरनाक तरीके से जनरेट होते देखने को मिलेगा क्वार्टर फर्स्ट के रिजल्ट में। देन यहाँ पर आप देख सकते हो बिजनेस टुडे की साइट के ऊपर मैंने आप लोगों को लाया हूँ, ठीक है। यहाँ पर आप देखिए टेलीकॉम इंडस्ट्री, ठीक है, टेलीकॉम इंडस्ट्री में जो भारती एयरटेल है, भारती एयरटेल के जो चीफ है सुनील मित्तल जी, उनका बोलना है कि हम यहाँ पर जो टेरिफ प्लान रहते हैं वो हाई करने का प्लान बना रहे हैं। क्या टेरिफ प्लान हाई मतलब बढ़ाने का प्लान कर रहे हैं, लेकिन दोस्तों इनके सामने एक अड़चन है। इन, इन्होंने तो वोडाफोन आइडिया को तो एक साइड कर दिया है, ठीक है, वो बढ़ाए या ना बढ़ाए इनसे कोई नहीं मतलब, लेकिन इनको जियो को दोस्तों कन्विंस करना पड़ेगा। अगर ये जियो को कन्विंस कर लेते हैं, ठीक है, ये चीज़ें दोस्तों अच्छी हो जाती है, इनके फेवर में आ जाती है, तो दोस्तों इनके भी प्रॉफिट मार्जिन में, ठीक है, बहुत शानदार हमें तेज़ी देखने को मिल सकती है। लेकिन दोस्तों जियो के पास ऑलरेडी बहुत सारा पैसा है, क्योंकि जियो का और भी बिजनेस है, मतलब रिलायंस के और भी बिजनेस है, तो वो इस प्रकार का अंडर प्रेशर नहीं रहेगा। अब इनके पास खाली एक ही बिजनेस है, अगर ये खुद ट्रैफिक हाई करते हैं, मतलब दोस्तों जो टेरिफ रहते हैं, मतलब या जो प्लान है वो अगर हाई करते हैं, साथ में वोडाफोन आइडिया करता है, तो वोडाफोन आइडिया तो हर महीने वैसे ही अपने कस्टमर लॉस कर रहा है। फिर उसके बाद अगर देखें तो दोस्तों भारती एयरटेल भी करने लगेगा, देन यहाँ पर जियो बढ़ने लगेगा, तो दोस्तों जो कॉम्पिटिशन है ना वो कम होते देखने को मिलेगा। तो जिसके लिए दोस्तों अभी यहाँ पर जो प्रेशर है ना वो काफ़ी ज़्यादा हमें देखने को मिल रहा है भारती एयरटेल के स्टॉक पर। अगर ये न्यूज़ आने वाले दिनों में अगर सही हुई ना तो दोस्तों जो भारती एयरटेल का स्टॉक है ना वो हमें रॉकेट बनते देखने को मिलेगा। तो जिसके लिए अभी से ही दोस्तों आप भारती एयरटेल के स्टॉक पे फोकस करिए। डेफिनेटली दोस्तों प्राइस हाई होगा, क्यों? क्योंकि आगे फाइव जी प्लान भी आ रहा है, वो भी काफ़ी महंगे रहेंगे, ठीक है। जिसके बाद यहाँ पर अगर आप देखें तो जो मोमेंटम है वो दिन पे दिन टेलीकॉम सेक्टर का बदलते जा रहा है, तो इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। और सबसे खास के जो बात है टेलीकॉम सेक्टर का, अब एक ही स्टॉक है मार्केट में जो उसका नाम है भारती एयरटेल। वोडाफोन आइडिया है लेकिन उसमें प्रॉफिट देने का कोई चांस है ही नहीं, तो जिसके लिए आप उसको इग्नोर करके चलिए यार, हंड्रेड परसेंट फोकस आप टेलीकॉम सेक्टर का भारती एयरटेल पे करते चलिए। देन बाकी अगर हम भारती एयरटेल का परफॉर्मेंस देखते हैं तो आप देख सकते हो लास्ट ट्रेडिंग सेशन में आधे परसेंट स्टॉक चढ़ा था। यहाँ पर देखेंगे तो पाँच सौ पच्चीस रुपये साठ पैसे का स्टॉक का ओपन था, पाँच सौ तैंतीस रुपये का हाई था, पाँच सौ बीस रुपये का हमें लो देखने को मिला। देन यहाँ पर अगर देखते हैं तो बावन बिग का हाई, बावन बिग का लो, बावन बिग का हाई काफ़ी ऊपर का देखने को मिल रहा है, ठीक है, और बावन बिग का लो तो काफ़ी नीचे है, लेकिन जो रिटर्न का पैटर्न है लास्ट छः महीने से स्टॉक काफ़ी ज़्यादा कंसोलिडेट कर रहा है। आप देख सकते हो लास्ट एक महीने में उतना कुछ मूवमेंट नहीं, लास्ट पाँच दिन में उतना कुछ, लेकिन अगर लास्ट एक साल में देखेंगे तो एक साल में भी स्टॉक में ऊपरी लेवल से गिरावट है यहाँ से, ठीक है। देन उसके बाद यहाँ पर आया था, फिर स्टॉक में यहाँ पर तेजी देखने को मिली। ओवरऑल का अगर परफॉर्मेंस देखेंगे लास्ट पाँच साल में स्टॉक ने इकसठ परसेंट का तेजी दिखाया, और लास्ट पाँच साल के अगर मैं ओवरऑल के परफॉर्मेंस की बात करता हूँ तो आप देख सकते हो कंपनी मार्केट में बहुत पुरानी है दोस्तों, और कंपनी ने करीबन ढाई सौ, ढाई हज़ार परसेंट तक का मार्केट में रिटर्न दिया है, ठीक है। तो ये तीनों कंपनी का आप लोगों को एक ही साथ अपडेट मिल चुका है, ठीक है। तो अब आप लोगों के ऊपर है कि आप इन तीनों कंपनी में किस प्रकार से स्टडी करते हैं, देन उसके बाद किस प्रकार से इन्वेस्टमेंट करते हैं, क्योंकि दोस्तों इन तीनों ही कंपनी का फ्यूचर जो है ना वो बहुत शानदार देखने को मिल रहा है। तो जिसके लिए दोस्तों इन तीनों कंपनी को अगर आप लोगों ने इग्नोर किया तो दोस्तों प्रॉफिट भी आप लोगों को इग्नोर करके जा सकता है। तो जिसके लिए दोस्तों फोकस करिए, अपनी वॉच लिस्ट में रखिए, ठीक है, और अपनी स्टडी क्वालिटी करते रहिए, ठीक है। तो ये था बेहतरीन अपडेट। ये बेहतरीन अपडेट के साथ दोस्तों मैं आप लोगों को इस वीडियो में क्लोज करता हूँ। वीडियो को क्लोज करते समय यही बोलूँगा, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिए, चैनल पर अगर आपने चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, क्योंकि डेली बेसिस पे हम आप लोगों के लिए इंट्राडे की टिप्स एंड मार्केट अपडेट लाते रहते हैं। Thank you दोस्तों।